गर्मी वत्ती यंए वच्छे हवामान विभागे आपईउचीग गूडड निूज चौमासाने लेई ने चिंताना वादड दूर थाया चे हवामान विभागे चौमासु सामने रहवानों पूर्वानुमान करियु छे एवु पण अनुमान छे के चौमासाना बिजाहाफ मा अल नीनोनी असर जुवा मड़ी शेके छे पड़ अल नीनोनी असर एटली बदी नहीं जुवा मड़े आप एला हवामाननी आगाही करती खानगी संस्था स्काइमेट देशमा सामानी थी उच्छा वर्सादनी आगाही करी चुकीश है हवमान विभागे आप्या सारा समाचार चालू वर्षे चोमासू सामानी रहवानी आगाही देशमा चन्नू टका वर्साद पड़वानी संभावना मार्च महिना अने एप्रिल महिनाना शरुवातना दिवसुमा समगर उत्तर पश्चिम भारत मा वर्सादनी गतिविधी जोवा मड़ी जना कारणे सामान ये थी ओछु तापमान नोध्वा माव्यू जोके 10 एप्रिल थी तापमान मा वधारो जोवा मड़ी रहो छे तेवामा हवे हवामान विभागनी चोमासान लेने आगाही आवी गई छे हवामान विभागे आगामी चोमासा बेहजार प्रिवी संगेनू प्रथम पुर्वानुमान करिऊ छे हवमान विभागना पूर्वानुमान मुजब देश माँ चोमासू सामाने रह शे चोमासा माँ छन्नू टका वर्साद थवानी संभावना छे समगर देश माँ चोमासानी सामाने स्थिती छे हडवाथी सामाने करता वधू चोमासानी सर्षट टका सक्यता छे इटले के जो आगामी दिवस्तों माँ चोमासानी स्थिती बदला शे तो चोमासाने लईने फेरफार जोवा मड़ी शके छे जून से सेप्टमबर के अंदर जो बारिस होने माला है वो लॉंग पिरेड एवरेज का 96% होने का पुर्बान मान किया जा रहा है लॉंग पिरेड एवरेज का मतलब होता है कि 1971 से 2020 के बीच में जो बारिस रेकर्ड किया गया इसको आधार करके एक एवरेज फिगर निकला गया जो है 87 सेंटिमीटर पर कंट्रेजेव फोल जब मैं 96% रेनफॉल का पुर्बान मान कर रहा हूँ इसका मतलब है कि 87 सेंटिमीटर की 96% यानि लगभग 83.5 सेंटिमीटर रेनफॉल पूरी देस में रेनफॉल होने का पुर्बान मान किया जाता है ये जो मोडल का पूर्वानमान है ये मोडल का एरोर होता है प्लस मैनस 5 परसेंट यानि 96 परसेंट पूरवानमान का हिसाब से एरोर हो सकता है नाइन्टीवण परसेंट से 101 परसेंट जोके एक दिवस पहला हवमान संस्था स्काइमेटे देश मा सामने करता ओछा वर्सादना संकेत आप्या हता स्काइमेट मुझब अल नीनो ना कारणे आ वर्षे लाबागड़ाना सरेराज चोराणू टका वर्साद थाई शके छे देश मा चला चार वर्ष थी सामान्य अने सामाने करता वदू वर्साद थाया बाद अल नीनो ने कारणे आ वर्षे दक्षिन पश्चिम चोमासू नबढ़ू पडवाना संकेत छे दुशकाड नी पन वीश्ट का संभावना छे हकीकत मा लानी ना पूरू थाई चिक्यू छे अने आगामी दिवसों मा अलनी नोने कारणे वर्साद नमणू रहवानी संभावना पण व्यक्त कराई रही छे जोके हवामानी विभागनू कहवू छे के अलनी नोनी वदू असर जोवा नहीं मड़े अलनी नोनी असर चोवा सना बीजा हाफ मा एटके ऑगस्ट सप्टेंबर मा जोवा मड़ी शके पूरी महरत में जून से सप्टेंबर के अंदर जो बारिस होने माला है वो लांग पिरेड एवरेज का 96 परसेंट होने का पूर्बान मान किया जा रहा है विंटर में आप देखे होंगे कि लानिना कंडिस्टन अफ्टू फेवरेरी प्रिवेल कर रहा था जो कि एक्वेटरियल पेसिफिक ओशन का सी सर्फेस टेंपरिचर के पर आधारित है अभी वो लानिना कंडिस्टन चेंज होते हुए एक न्यूटरल कंडिस्टन में प्रिणत हो गया यानि अभी ना ये लानिना है ना ये एलिनो है मगर जो models का पुर्बानमान है इसके हिसाफ से मानसुन सीजन की द्वारान neutral conditions से alieno conditions evolve होने का पुर्बानमान क्या जा रहे और most probably ये July मैने के आसपास develop होने का पुर्बानमान क्या जा रहे भारत मा केवी रिते थाई छे चौमासानी एंट्री चौमासानी शरुवात दक्षिन भारत मा जून महिनाती थाई छे त्यारे मौनसून उत्तर पश्चिम दिशामा देशना अन्य भागोमा आगण वदे छे पछी धिमे धिमे चौमासू देशना बदा भागमा पौँची जाई छे रस्प्रद वात ए छे के चौमासू उत्तर पश्चिम तरफ आगण वदे छे तो हवाओ दक्षिन पश्चिम तरफ आगण वदे छे भारतमा चौमासू बे दिश्चमाथी एंट्री मारे छे अरब सागर माथी दक्षिन पश्चिम चौमासानी एंट्री थाई छे जारे बंगाडनी खाडी माथी आवे छे दक्षिन पूर्वी मोन्सून चोमासानी एंट्री बाद पष्टिमी घाट पर भारे वर्षात थाये छे बीजी तरक पुर्वोत्तर्ना राज्जियों मा पन भारे वर्षात पड़े छे चोमासु जारे भारतमा एंट्री करे छे त्यारे केरणना मालाबार तड़ थी कोंकणना तड़ सुदी जाये छे त्यार बाद चोमासु गुजरात अने राजस्थान थाई दिल्ली पहुचे छे देशमा चोमासाने लई आगाहियो शरू थे गई छे हवमान विभागनी प्रतम आगाही आवी गई छे जि खेडुतों ने ग्रामिन अर्थ तंत्र माटे सारा संकेत लावी छे हवे चोमासानू आगामी अप्रिट मेना छिल्ला सप्ताहमा जाहर करवमावशे जिना परती एकदम सचोट अंदाज आवीशक्षे कि आवर्षी देशमा चोमासू सामाने रह्षे कि पची चिंता करावनारू